एक बार युधिष्ठिर ने भीष्म पितामह से पूछा कि विद्या, तप और दान में कौन सबसे श्रेष्ठ है। इस पर श्री भीष्म पितामह युधिष्ठिर को भगवान श्री कृष्ण और व्यास मुनि के बीच हुए संवाद की एक कहानी सुनाते हैं। एक बार व्यास जी गुप्त रूप से घूमते हुए वाराणसी पहुंचे। वहां वे मुनियों की मंडली में बैठे हुए मैत्री मुनि के यहाँ पहुंचे। पास बैठे हुए मुनि ने व्यास जी को पहचान लिया। मैत्री जी ने उनका आदर सत्कार किया और उन्हें उत्तम भोजन कराया। उस उत्तम और सुगंधित भोजन को करके व्यास जी बहुत संतुष्ट हुए और वहां से जाते समय मुस्कुराए। उन्हें मुस्कुराते देख मैत्री जी ने व्यास जी से पूछा, आप अभी जो मुस्कुराए हैं उसका कारण क्या है? आपको हंसी कैसे आई? व्यास जी कहते हैं, मुझे यहाँ अत्यंत गौरव प्रदान करते हुए मेरी इच्छा के अनुसार मेरा सत्कार हुआ, यही मेरे मुस्कुराने का कारण है। दान और अतिथि का सम्मान, इसका महत्व वेदों में बताया गया है। वेदों का वचन कभी गलत नहीं हो सकता, भला वेद गलत क्यों कहेगा? व्यास जी आगे कहते हैं, वेद मनुष्यों के लिए तीन बातों को उत्तम व्रत बताते हैं। किसी के प्रति दुर्भाव न रखें, दान दें और दूसरों से सदा सत्य वचन बोलें। शास्त्रों के अनुसार दिया हुआ थोड़ा सा भी दान महान फल देने वाला होता है। तुमने ईर्ष्या रहित हृदय से भूखे प्यासे अतिथि को अन्न जल का दान दिया और इस दान के द्वारा पवित्र हुई तुम्हारी तपस्या से मैं बहुत संतुष्ट हूँ। तुम्हारा बल पुण्य का बल है और तुम्हारा दर्शन भी पुण्य का ही दर्शन है। दान करना तीर्थ स्थान तथा वैदिक व्रत की पूर्ति से भी बढ़कर है। जितने पवित्र कर्म हैं उन सब में दान ही सबसे बढ़कर पवित्र और कल्याणकारी है। यही दान ही समस्त पवित्र वस्तुओं में श्रेष्ठ ना होता तो वेद शास्त्रों में उसकी इतनी प्रशंसा ना की जाती। दाताओं ने जो मार्ग बना दिया है लोग उसी से चलते हैं। दानदाता प्राणदाता समझे जाते हैं, उन्हीं में धर्म प्रतिष्ठित है। जैसे वेदों का अध्ययन इंद्रियों के लिए उत्तम है, वैसे ही इस संसार में दान भी उत्तम माना गया है। तुम्हें इस दान के कारण उत्तम सुख की प्राप्ति होगी। बुद्धिमान लोग दान करके सुख प्राप्त करते हैं। ये बात हम लोगों के सामने है कि आप जैसे मनुष्य जब धन पाते हैं तब इससे दान, यज्ञ और सुख भोग करते हैं। जो यज्ञ, दान और तपस्या में रहते हैं वो मनुष्य पूर्ण कर्म करने वाला है, और जो प्राणियों से द्रोह करते हैं वो पापी समझे जाते हैं। जो दूसरों का धन चुराते हैं वो दुखी रहते हैं और नरक में जाते हैं। तुम आनंद पूर्वक अपने धर्म का पालन करते रहो, तुम्हारी हमेशा उन्नति हो। तुम खुश रहो, दान दो और यज्ञ करो। विद्वान और तपस्वी तुम्हारा पराभव नहीं कर सकेंगे।